हेलो फ्रेंज वल्कम टू मैं यूट्यूब चैनल आसाम गुबली संतोष तो आज में लेकर के आया हूँ न्यूव स्मार्टफोन पोको M3 एंड इस दिवाइस को मैं अनवक्सिंद करके देखाऊंगा एंड साथ में सेट अप करके दिखाने वाला हूँ एंड इस दिवाइस का फ्रीटर्स के बारे में भी बात करने वाला हूँ इस दिवाइस के अंदर क्या क्या दिया गया है वो सभी आप सभी को देखाने वाला हूँ तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हूँ और इस पेकेज को खुलने के बाद एक पेपर आपको दिया जाएगा जो 181 यार का वारेंटी एंड इसका सही प्राइज तो टोटल मिला करके हो गया आपको 11,999 यानिकी 12,000 तो इसमें एक पिन दिया गया है जो स्लोट कर्ड में जो मेमोरी काड और सिम को निकाला जाता है अंदर से बाहर की और तो और इसमें और यहां पर एक हैंसेट डिफेक्ट लिस्ट दिया गया है जो इस दिवाज को सही से समझ करके यूज करने के लिए तो इसका प्राइज भी यहां पर दिया गया है और यह है बेक कवर और प्राइज दिया है 75 पैसे यानिकी 75 रुपिया इस बेक कवर का सही प्राइज है एंड यह रहा बेक कवर जो काफी ओसुम लुक दिखाई दे रहा है और मुबैल में लगने के बाद और भी खुब्सूरत दिखाई दे गया है इसको साइड में रखते हैं और आग देखते हैं क्या क्या दिया गया है इस बॉक्स के अंदर तो आई यह रहा मुबाल के लिए साइड में रखते हैं और इसके अंदर देखते हैं क्या है तो इसकेड में रखते हैं और यह रहा यूस्बी केबल जो बहुत इंखुबसूरत लुक दिखाई दे रहा है और इस तरह को आपको कुछ देखने का मिलेगा एंड इसको भी रख देते हैं साइड में और देखते हैं और यह रहा एडप्टर वाइट कलर में दिया गया है तो इसको भी साइड में रख देते हैं और इसके अंदर क्या क्या है तो वो भी देखते हैं नहीं इसमें और कुछ भी दिया गया नहीं है तो चलिए हम mobile को दिखाते हैं आप सभी को किस तरह का look back side कुछ इस तरह का दिखे देगा and front side कुछ इस तरह का तो चारो corner के और हम देखाएंगे आप सभी को इस corner में देखा जाएं तो बहुत slim देखाई दे रहा है और यह रहा charger connector and speaker दिया गया है three holes है इस speaker में and side में जो आपको यह देखाई दे रहा है यह fingerprint का है जो power का भी काम करता है और यह front के side कुछ इस तरह का है और back side काफी smooth देखाई दे रहा है and camera के बात करें तो 48 mega picture camera दिया गया है और यहाँ पर कुछ sticker लगाया गया है और बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है front side से भी देखिए तो अब मैं इस device को setup करने जा रहा हूँ तो power button को press करें थोड़ा time के लिए तो यहाँ पर power on हो चुका है अब ध्यान से देखिएगा इसको setup किस तरह से किया जाता है तो कुछ second का time लेगा एंड आपको बता दे कि यह एम आई का ही phone है जो पोको नाम से लंच किया गया है तो यहाँ पर यह रहा open हो चुका है और यहाँ पर touch कर दीजे कार्चन पर और अपना language चूश कर ले तो इंग्लिज चूश कर लिया एंड आपका region क्या है वो भी select कर लिजे कर लेने के बाद अब आपको यहाँ पर कुछ गलतिया कर देते तो यह सब ना करें क्योंकि यह new phone है तो अब आपको यह privacy जो दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर भी आपको कुछ होने वाला है नहीं तो नीचे के तरफ स्क्रोल कर लिजेगा जो एक select का option आएगा तो यहाँ पर touch कर लिजे और फिर इसको skip कर दिए अब नीचे के तरफ स्क्रोल करें और एक्सेप्ट कर दिए कुछ सेकंड लेगा एंड यहाँ पर fingerprint पांग रहा है और यहाँ पर नीचे के तरफ स्क्रोल किजे और इसको एक्री कर लिजे फिर आपका setup complete हो चुका है यहाँ पर कुछ सेकंड का टाइम लेगा डिस्प्ले ओपन होने के लिए करीबन 15 सेकंड का टाइम लेगा तो मैं थोड़ा वीडियो को फास्ट कर देता हूं ताकि जंद ही आपको देखा पाए तो हो चुका है थोड़ा फास्ट यहाँ पर complete हो चका है और just a second कुछ समय के लिए wait किजिए और यह रहा डिस्प्ले तो इस तरह का दिखाई देगा आपको POCO M3 New Smartphone तो आज के वीडियो में बस इतना ही था अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा हो तो क्रिक्राइन लाइक करें एंड कमेंट में बताएं कि यह फोन आपको कैसा लगा एंड इस वीडियो को ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ सेर करें एंड आपको इस फोन को पार्चेस करना है तो फ्लिप कार्ट से आसाने से पार्चेस कर सकते हैं एंड गेमिंग के लिए बहुत ही अच्छा डिवाइस दिया गया है जो 6000 का बैटरी बेक अप है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आज के लिए बस इतना ही बाइस